Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में हर्षवर्धन द्वारा किए गए युद्ध और उसकी विजयों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए, पढ़ते हैं हर्षवर्धन द्वारा किए गए युद्ध। हर्ष को कुन्तल नामक अश्वारोही से अपने बड़े भाई राज्यवर्धन की गौङाधिपति शशांक द्वारा हत्या का समाचार प्राप्त हुआ था। इधर सेनापति सिंहनाद के उत्प्रेरक वचन ने उसमें साहस और ओजस्व भर दिया। हर्ष ने शीघ्र ही एक सेना तैयार की तथा युद्ध के लिए प्रस्थान किया। प्रस्थान करने के पूर्व हर्ष ने यह प्रतिज्ञा की, यदि कुछ ही दिनों में धनुष चलाने की चपलता के घमंड में भरे हुए समस्त उद्धत राजाओं के पैरों को बेड़ियों की झंकार से पूर्ण करके पृथ्वी को घोड़ों से रहित न बना दूँ तो घी से धधकती हुई आग में पतंगे की तरह पात की अपने को जला दूँगा। ठीक है? इसी प्रकार अन्य स्वाधीन हुए राजाओं तथा सामंतों को चेतावनी देते हुए अपने युद्ध सचिव अवंती के माध्यम से उसने घोषणा करवाई कि पूर्व में उदयाचल, पश्चिम में अस्ताचल, उत्तर में गंधमादन तथा दक्षिण में त्रिकूट तक के समस्त शासक या तो वे कर देने के लिए या फिर युद्ध के लिए तैयार हो जाएँ। उसके बाद उसने अपने गज सेना के नायक स्कंदगुप्त को चारागाह में निकले हुए हाथियों के समूह को वापस बुलाने तथा दिग्विजय के लिए कूच करने का आदेश दिया। बाणभट्ट ने हर्षचरित में हर्ष की विजय यात्रा का बड़ा ही रोचक वर्णन किया है। हर्षचरित के अनुसार हर्ष की सेना प्रतिदिन आठ कोस की दूरी तय करती थी। पहले दिन की यात्रा के बाद हर्ष हर्ष से कामरूप के राजा भास्करवर्मा का भेजा हुआ हंस बेग नामक दूत मिला, जो मैत्री का प्रस्ताव लेकर बहुमूल्य उपहारों के साथ आया था। हर्ष ने प्रस्ताव मान लिया तथा उपहार स्वीकार कर लिए। यह संधि गौड़ नरेश शशांक के विरुद्ध की गई थी। शशांक भास्करवर्मा तथा हर्ष दोनों का ही शत्रु था। इसके बाद सेना ने आगे प्रस्थान किया। सेना बिना रुके एक ही गति से आगे बढ़ रही थी। एक दिन किसी पत्रवाहक ने हर्ष को सूचित किया कि भंडी मालवराज की संपूर्ण सेना के साथ आकर निकट के शिविर में रुका हुआ है। ऐसा लगता है कि देवगुप्त को पराजित करके मार डालने के बाद स्वयं राज्यवर्धन ने ही अपनी सेना के एक भाग के साथ थानेश्वर भेज दिया था तथा अपनी बहन राज्यश्री को बचाने के लिए कन्नौज की ओर कूच कर गया। हर्ष के विषय में सूचना मिलते ही भंडी स्वयं अब उसके शिविर में पहुँचा तथा उसने हर्ष को राज्यवर्धन के मारे जाने की सूचना दी। साथ ही यह भी बताया कि गुप्त नामक व्यक्ति ने कान्यकुब्ज पर अधिकार कर लिया तथा राज्यश्री कारागार से निकलकर जंगलों में सती होने के लिए भाग गई है। उसे पता लगाने उसे पता लगाने के लिए भेजे गए सैनिक भी वापस नहीं लौटे हैं।
हर्ष को राज्यश्री के विषय में जानकर बड़ा दुख हुआ तथा वह अपनी कार्य योजना बदलने के लिए मजबूर हो गया। उसने भंडी को एक सेना लेकर शशांक पर आक्रमण करने का आदेश दिया तथा स्वयं माधवगुप्त तथा अन्य सैनिकों के साथ राज्यश्री की खोज में विंध्य वन की ओर चल पड़ा। यहाँ पहुंचकर वह एक सामंत सरदार सर, सरभ केतु के पुत्र व्याघ्र केतु से मिला, जो अपने साथ विंध्य क्षेत्र के स्वामी भूखम के भांजे निर्घात नामक युवक को लाया था। वे राजा को ग्रहवर्मा के बाल सखा बौद्ध भिक्षुक दिवाकर मित्र के आश्रम में ले गए। बड़ी कठिनाई से दिवाकर मित्र की सहायता से उसने राज्यश्री का पता लगा लिया। ठीक उस समय जब वह चिता बनाकर जलने जा रही थी। हर्ष ने अपनी बहन को बहुत समझाया, जिससे वह आत्मदाह का विचार छोड़ने पर सहमत हुई। हर्ष अपनी बहन को बचाकर गंगा नदी के तट पर वापस आया, जहाँ उसकी सेना भंडी के नेतृत्व में उसके आगमन का इंतज़ार कर रही थी। हर्षचरित का विवरण अचानक इसी स्थान पर समाप्त हो जाता है, जिसके कारण आगे की घटनाओं के विषय में जानकारी अधूरी रह जाती है। हर्ष ने शशांक के विरुद्ध जो सैनिक अभियान किया, उसका क्या परिणाम निकला? हर्ष और शशांक के बीच कोई युद्ध हुआ या नहीं, अथवा शशांक का क्या हुआ, आदि अनेक बातें ऐसी हैं जिनके विषय में हर्षचरित मौन है। आर्य मंजूश्री मूलकल्प में एक श्लोक उल्लेखित है, जिससे पता चलता है कि है, अर्थात हर्ष नामक राजा पूर्वी भारत की ओर गया तथा पुण्ड्रनगर में जा पहुँचा। दुष्ट कर्म करने वाला सोम अर्थात शशांक पराजित हुआ और अपने राज्य के अंदर बंद पड़े रहने के लिए बाध्य किया गया। गौड़ लोगों द्वारा स्वागत न किए जाने के कारण हर्ष स्वदेश लौट आया। आर्य मंजूश्री मूलकल्प की घटना कहाँ तक सही है अथवा नहीं, इस बात के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन इतना स्पष्ट है कि शशांक बच निकला था। ऐसा लगता है कि शशांक ने बिना युद्ध के ही कन्नौज खाली कर दिया। ठीक है, शशांक द्वारा कन्नौज को खाली करने के कारण क्या क्या है देखिएगा। शशांक का प्रिय मित्र देवगुप्त राज्यवर्धन द्वारा पहले ही मारा जा चुका था, जिसके कारण मालवा से अब उसे कोई सहायता नहीं मिल सकती थी। हर्ष तथा भास्करवर्मा के बीच मैत्री हो जाने से शशांक का बंगाल स्थित राज्य पूर्व में भास्करवर्मा से तथा पश्चिम में हर्ष से घिर गया था। इन सभी विपरीत परिस्थितियों से परेशान होकर गौड़ नरेश शशांक ने हर्ष से बिना युद्ध किए ही कन्नौज को खाली कर दिया तथा कन्नौज स्वतंत्र हो गया। कन्नौज के मंत्रियों ने हर्ष से प्रार्थना करी कि वह कन्नौज का राज सिंहासन स्वीकार करे, लेकिन हर्ष ने यह स्वीकार नहीं किया। ह्वेनसांग ने लिखा है कि हर्ष ने अवलोकितेश्वर बोधिसत्व से परामर्श किया। बोधिसत्व ने उसे सिंहासन पर बैठने तथा महाराज की उपाधि धारण करने से मना कर दिया। हर्ष ने अपने को राजपुत्र कहा तथा अपना उपनाम शीलादित्य रखा।
राज्यश्री को ही शासिका माना गया, जिसने अपने भाई हर्ष की देखरेख में शासन का संचालन करना स्वीकार किया। चीनी स्रोतों के अनुसार हर्ष एवं राज्यश्री साथ साथ कन्नौज के सिंहासन पर बैठते थे। हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज में स्थानांतरित कर ली, ताकि वह राज्यश्री को प्रशासनिक कार्यों में सहायता प्रदान कर सके। प्रमाणों के अभाव में हम हर्ष के आगे के बयानों आदि का सही से पता नहीं लगा सकते, लेकिन फिर भी वेन सांग जैसे विद्वानों ने अपने अंदाज से कुछ बातें कही हैं, जिनका विवरण इस प्रकार से है। वेनसांग ने लिखा है कि हर्ष एक बड़ी सेना के साथ लगातार छह वर्षों तक युद्ध करता रहा। सर्वप्रथम उसने पूर्व की ओर प्रस्थान किया और जिन शक्तियों ने उसकी दीनता नहीं मानी थी, उनको अपने अधीन किया। इसके बाद भी वह तब तक युद्ध करता रहा जब तक कि पंच भारत का स्वामी नहीं बन गया। उसने पंच भारत को इन-तु कहा है। इसके बाद उसने युद्ध क्रिया रोक दी, अस्त्र शस्त्र शस्त्रागारों में जमा कर दिए गए तथा निरंतर तीस वर्षों तक उसने शांतिपूर्वक राज्य किया। इस बीच हर्ष ने कोई भी युद्ध नहीं किया। कुछ विद्वानों ने हर्ष के राज्य काल को दो भागों में बांटा है, वो कौन कौन से देखिएगा, युद्ध काल और शांति काल। तो हर्ष का युद्ध काल था 606 से 612 ईस्वी। इस काल में हर्ष ने अनेक युद्ध किए थे। और दूसरा काल कौन सा है, शांति काल। तो इस यह है 612 से 642 ईस्वी। इस काल में हर्ष ने शांतिपूर्वक शासन कार्य किया था। ऐसा प्रतीत होता है कि कन्नौज पर अधिकार कर लेने के बाद हर्ष ने पहला पूर्वी अभियान किया, जिसमें समस्त उत्तर प्रदेश और बिहार का पश्चिमी भाग जीत लिया। परंतु शशांक का राज्य, जिसके अंतर्गत मगध, बंगाल और उड़ीसा के प्रदेश सम्मिलित थे, वह प्रथम अभियान में नहीं जीता जा सका होगा। मालवा के ऊपर भी लगभग इसी समय हर्ष का अधिकार हो गया होगा। इन युद्धों में उसके राज्यारोहण के बाद के छह वर्ष 606 से 612 ईस्वी तक समय लग गया होगा। 612 ईस्वी के बाद कालक्रम की दृष्टि से हर्ष ने निम्नलिखित युद्ध किए होंगे। कौन कौन से? सबसे पहले बल्लभी का युद्ध। बल्लभी राज्य आधुनिक गुजरात में स्थित था। वहां का शासक ध्रुवसेन द्वितीय था। हर्ष ने उस पर आक्रमण किया। ध्रुवसेन पराजित हुआ तथा उसने भागकर भड़ौच के गुर्जर शासक दत्त द्वितीय के दरबार में शरण ली थी। गुर्जर नरेश ने हर्ष से उसका राज्य वापस दिला दिया। दत्त की प्रथम ज्ञात तिथि 627 ईस्वी है, जिससे यह अनुमान किया जा सकता है कि यह युद्ध छह सौ उनतीस तीस ईस्वी में हुआ होगा। दत्त ने 640 ईस्वी तक राज्य किया था, जिसके आधार पर हम अनुमान लगा सकते हैं कि यह युद्ध 630 से 640 ईस्वी के बीच में हुआ होगा। दत्त एक असाधारण शासक सॉरी, दद्द एक साधारण सा शासक था जो अकेला हर्ष जैसे शक्तिशाली शासक से नहीं लड़ सकता था। अतः उसने चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय की सहायता से यह युद्ध किया होगा। पुलकेशिन के ऐहोल अभिलेख से पता चलता है कि दत्त उसका सामंत था। हर्ष का दत्त से युद्ध करने तथा पुलकेशिन द्वितीय का इस युद्ध में दत्त की सहायता करने में योगदान देने वाली घटना ही हर्ष तथा पुलकेशिन द्वितीय के बीच संघर्ष का कारण बनी। हर्ष ने बल्लभी नरेश को अपनी ओर मिलाने के लिए अपनी पुत्री का विवाह उससे कर दिया। अब बल्लभी का राजा हर्ष का संबंधी बन गया था। ठीक है, अब आता है नर्मदा घाटी की समस्या। हर्ष के सामने नर्मदा नदी घाटी को सुरक्षित करने की समस्या थी। नर्मदा के दक्षिण में चालुक्यों का शक्तिशाली राज्य था, जो अवसर पाकर उत्तर भारत पर आक्रमण कर सकते थे। हर्ष इस संकट से वाकिफ था, अतः उसने बल्लभी नरेश को जीत लेने के बाद बल्लभी का राज्य उसको वापस दे दिया तथा साथ ही साथ बल्लभी नरेश को हर्ष ने मालवा तथा उसके अधीनस्थ राज्य की राज्य भी वापस दे दिए थे। बल्लभी से संबंध और गहरे बनाने के लिए हर्ष ने अपनी पुत्री का विवाह भी बल्लभी नरेश के साथ कर दिया था। इस सूझबूझ से हर्ष ने अपने साम्राज्य की पश्चिमी सीमा को शत्रुओं से सुरक्षित कर लिया था। बल्लभी नरेश चालुक्यों के विस्तार के मार्ग में बहुत बड़ी बाधा हो गया था। यह हर्ष की कूटनीतिक उपलब्धि थी, जिसकी तुलना चंद्रगुप्त द्वितीय की वाकाटक नीति से कर सकते हैं। ठीक है, अगला था सिंध के साथ युद्ध। बल्लभी के युद्ध के बाद हर्ष ने सिंध पर आक्रमण किया। बाणभट्ट के हर्षचरित से पता चलता है कि हर्ष ने सिंधु राज को युद्ध क्षेत्र में मर्दित करके उसके राजलक्ष्मी को छीन लिया था। इससे पता चलता है कि सिंधु प्रदेश का राजा युद्ध में पराजित तो हुआ, परंतु उसका राज्य नहीं छीना जा सका। वेनसांग के विवरण से पता चलता है कि सिंध देश का राजा जाति से शूद्र था और बौद्ध धर्म में उसकी आस्था थी। यहाँ हर्ष ने धर्म विजयी शासक की नीति का अनुसरण किया, जो समुद्रगुप्त की दक्षिणापथ की नीति के समान है। ऐसा लगता है कि हर्ष उससे भेंट लेकर ही संतुष्ट हो गया तथा उसने उसका राज्य वापस लौटा दिया। बाणभट्ट तथा वेनसांग ने सिंध के राजा का नाम नहीं बताया है। संभवतः नरेश साहसी राय था, जो सातवीं शताब्दी के प्रारंभ में वहां का शासक था। ऐसा प्रतीत होता है कि प्रभाकर वर्धन की मृत्यु तथा राज्यवर्धन की शशांक द्वारा हत्या के बाद थानेश्वर राज्य में जो अव्यवस्था फैली, उसी का लाभ उठाकर सिंधु के राजा ने एक बार फिर अपने को स्वतंत्र कर दिया था। इसी कारण हर्ष को उसके विरुद्ध पुनः सैनिक कार्यवाही करनी पड़ी थी। ठीक है, अब देखिएगा पुलकेशिन द्वितीय के साथ युद्ध।
पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश का शक्तिशाली राजा था। वेनसांग उसकी शक्ति एवं प्रभाव की प्रशंसा करता है। हर्ष की विजयों के परिणाम स्वरूप उसके राज्य की पश्चिमी सीमा नर्मदा नदी तक पहुँच गई। उधर पुलकेशिन द्वितीय भी उत्तर की ओर राज्य का विस्तार करना चाहता था। ऐसी स्थिति में दोनों के बीच युद्ध होना अवश्यंभावी हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप हर्ष और पुलकेशिन द्वितीय के बीच नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ, जिसमें हर्ष की पराजय हुई। पुलकेशिन तथा हर्ष दोनों के बीच हुए युद्ध से संबंधित महत्वपूर्ण दो प्रमाण मिलते हैं। पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख, जिसके अनुसार अपार ऐश्वर्य द्वारा पालित सामंतों की मुकुट की आभा से आच्छादित हो रहे थे। चरण कमल, जिसके युद्ध में हाथियों की सेना के मारे जाने के कारण जो भयानक दिखाई दे रहा था, ऐसे हर्ष के आनंद को उसने अर्थात पुलकेशिन ने भय से विगलित कर दिया। वेनसांग का यात्रा विवरण सियुकी के अनुसार उसने अपने राज्यारोहण के बाद लगातार छह वर्षों तक हर्ष ने अनेक युद्ध किए। उसने कई शक्तियों को पराजित किया, परंतु मोहलो मोहोलच अर्थात महाराष्ट्र का शासक बड़ा वीर और स्वाभिमानी था। उसने हर्ष की अधीनता नहीं मानी। यहाँ चीनी यात्री ने जिस राजा का उल्लेख किया है, उसे पता चलता है कि पुलकेशिन द्वितीय ही वह राजा है। कई विद्वान ऐसे हैं जो हर्ष की पराजय स्वीकार नहीं करते। उनका कहना है कि ऐहोल का अभिलेख का रचयिता रवि कीर्ति का विवरण एकांगी है। वेनसांग के कथन से केवल यही निष्कर्ष निकलता है कि हर्ष पुलकेशिन को अपने अधीन नहीं कर सका तथा उसने दक्षिण की ओर उसका प्रसार रोक दिया। सुधाकर चट्टोपाध्याय का विचार है कि तत्कालीन भारत के इन दो महान राजाओं के बीच होने वाला वह यह अकेला युद्ध नहीं था। उनके संघर्ष बाद में भी जारी रहे थे। छह ईस्वी में हर्ष का कोंगो पर आक्रमण पुलकेशिन के विरुद्ध उसकी एक मोर्चाबंदी थी। इसे जीतकर हर्ष ने अपनी पुरानी पराजय का बदला चुकाया तथा पुलकेशिन के कुछ प्रदेशों पर अधिकार कर लिया। अगला आता है हर्षवर्धन एवं उसका द्वितीय पूर्वी अभियान। पुलकेशिन द्वितीय के विरुद्ध हर्ष की सफलता ने उसका नर्मदा नदी के दक्षिण में प्रसार रोक दिया। इसके बाद हर्ष ने पूर्वी भारत की विजय के निमित्त एक दूसरी सैनिक योजना बनाई, जिसका उद्देश्य शशांक के राज्य को जीतना था। शशांक के राज्य में उड़ीसा, बंगाल तथा मगध के प्रदेश शामिल थे। ये सभी प्रदेश हर्ष के प्रथम पूर्वी अभियान में नहीं जीते जा सके थे। अब देखिएगा उड़ीसा पर अधिकार। उड़ीसा के गंजाम ज़िले से शशांक के सामंत शैलोद्वय वंशी सलोद्भव वंशी माधवराव माधवराज का लेख मिला है, जिसकी तिथि गुप्त संवत 300 अर्थात 619 ईस्वी है। इससे पता चलता है कि इस तिथि तक वह एक स्वतंत्र शासक के रूप में महाराजा धीराज की उपाधि के साथ शासन कर रहा था। वेनसांग के विवरण से पता चलता है कि उसकी मृत्यु छह ईस्वी के थोड़े समय पहले ही हुई थी। वेनसांग की जीवनी के अनुसार हर्ष ने कोंगोद अर्थात गंजाम, जो उड़ीसा में है, पर आक्रमण कर वहाँ अधिकार कर लिया। यह प्रदेश महानदी के दक्षिण में बंगाल की खाड़ी के किनारे स्थित था। यहाँ पहले शशांक का राज्य था। यह भी पता चलता है कि हर्ष ने उड़ीसा में जयसेन नामक एक बौद्ध विद्वान को, जो अपनी विद्वता के लिए प्रसिद्ध था, अस्सी बड़े गाँवों के आय दान में दी थी। यह तभी संभव था जब उसका अधिकार उड़ीसा पर रहा हो। इससे स्पष्ट होता है कि इस समय उड़ीसा शशांक के अधिकार से निकलकर हर्ष के अधिकार में आ गया था। अब आता है मगध पर अधिकार। चीनी लेखक मातवालिन कहता है कि हर्ष ने 641 ईस्वी में सर्वप्रथम मगध राज की उपाधि धारण की थी। मगध पहले शशांक के राज्य में था। वेनसांग लिखता है कि इसके पूर्व इसके पूर्व शशांक मगध में शासन करता था और उसने बोधि गिरा के बोधि वृक्ष को कटवाकर गंगा में फेंकवा दिया था। यह भी पता चलता है कि हर्ष ने चीन में जो अपना दूत मंडल भेजा था, उसमें भेजे गए पत्रादि में हर्ष को मगध राज ही कहा गया था। वेनसांग लिखता है कि हर्ष ने नालंदा में एक पीतल का विहार बनवाया था। यहीं से हर्ष की मुहरें मिलती हैं। अब आता है बंगाल पर अधिकार। बंगाल पर अधिकार के बार बारे में चीनी स्रोतों से हमें जानकारी प्राप्त होती है। वेनसांग क जंगल अर्थात राजमहल में हर्ष के सैनिक शिविर का उल्लेख करता है। उसके अनुसार जिस समय हर्ष पूर्वी भारत में अभियान कर रहा था, उसने यहाँ पर एक तृणाच्छादित अस्थायी भवन बनाकर उसमें अपना दरबार लग, लगाया था। पूर्वी बंगाल से प्राप्त कुछ लेख हर्ष संवत में अंकित है। कजंगल के अलावा पुंड्रवर्धन, समतट, ताम्रलिप्ति, कर्ण सुवर्ण आदि बंगाल के प्रदेशों पर हर्ष का अधिकार था। हर्ष और नेपाल। बाणभट्ट द्वारा रचित हर्षचरित से पता चलता है कि हर्ष ने हिमाच्छादित पर्वतों के कठिन प्रदेश से कर प्राप्त किया था। इससे पता चलता है कि हर्ष ने नेपाल की विजय की थी। राधा कुमुद मुखर्जी के अनुसार नेपाल में हर्ष संवत का प्रचलन था।
जो वहाँ उसके आधिपत्य की सूचना देता है। अब आता है कश्मीर का राज्य। कश्मीर पर हर्ष का अधिकार था। हर्ष ने यह सुना कि कश्मीर में भगवान बुद्ध का एक दांत है। वह स्वयं कश्मीर की सीमा पर आया तथा उसने दांत के दर्शन और पूजा के लिए कश्मीर के राजा से आज्ञा मांगी, परंतु बौद्ध संघ ने इसे स्वीकार नहीं किया। इस पर कश्मीर नरेश ने स्वयं मध्यस्थता करके दांत को हर्ष के सम्मुख रख कर दिया। उसे देखते ही शीलादित्य अर्थात हर्ष श्रद्धा विहल हो उठा तथा बल प्रयोग करके दांत को अपने साथ उठा ले गया। परंतु इस कथन से हर्ष की कश्मीर विजय के बारे में कोई निष्कर्ष नहीं निकलता है। कश्मीर का राजा बौद्ध धर्मावलंबी था। हर्षवर्धन तथा कामरूप का देश। कामरूप का भा, राजा भास्करवर्मा हर्ष का समकालीन था। कामरूप ने हंसबेग नामक अपने राजदूत के माध्यम से हर्ष के साथ मैत्री संबंध कायम किया था। हर्ष के जीवन काल तक वह उसका मित्र बना रहा। वेनसांग भास्करवर्मा के दरबार में ठहरा था तथा हर्ष ने उसे बुलाने के लिए अपना दूत भेजा था। भास्करवर्मा ने कहला भेजा कि वह चीनी यात्री के बदले अपना सिर देना पसंद करेगा। इस पर हर्ष क्रोधित हुआ तथा उसने उसका सिर तुरंत भेजने को कहा। इसे सुनकर भास, भास्करवर्मा अत्यधिक भयभीत हो उठा तथा चीनी यात्री के साथ हर्ष के सम्मुख उप, स्वयं उपस्थित हुआ। इससे लगता है कि वह हर्ष की शक्ति से भयभीत था। वेनसांग बताता है कि वह प्रयाग तथा कन्नौज के समारोह में शामिल हुआ था। हर्ष एवं दक्षिण भारत का इतिहास। हर्ष ने नर्मदा नदी के दक्षिण में सैनिक अभियान किया था। नर्मदा नदी के दक्षिणी भाग में कुन्तल, चोल, कांची की विजय की। हर्ष का यह अभियान पुलकेशिन द्वितीय की मृत्यु के बाद हुआ, अर्थात छह ईस्वी के लगभग यह अभियान हुआ। इस अभियान में उसने चोल और पल्लव नरेशों को अपने अधीनता में ले लिया था। हर्ष ने सुदूर दक्षिण के राज्यों को अपने साम्राज्य में नहीं मिलाया। हर्ष का उद्देश्य केवल उन राजाओं को अपने अधीनता स्वीकार करवाना ही था। हर्ष का दक्षिण भारत का अभियान वैसा ही था जैसा समुद्रगुप्त का दक्षिणापथ का अभियान था। कुन्तल को जीतने के लिए समुद्रगुप्त बाद में गया था। कुन्तल का प्रदेश पुलकेशिन द्वितीय के अधिकार में था। पुलकेशिन द्वितीय की मृत्यु के बाद चालुक्य राज्य में अराजकता फैल गई, फैल, फैली हुई थी। इसी अराजकता का फ़ायदा उठाकर हर्ष ने कुन्तल प्रदेश के साथ साथ चालुक्य राज्य के कुछ पश्चिमी भागों को जीत लिया था। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने हर्ष की जो युद्ध द्वारा किए गए जो युद्ध हैं, विजय हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त की। एग्ज़ाम की दृष्टि से वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः आप वीडियो को अंत तक बार बार देखिएगा, आपको एग्ज़ाम के लिए बहुत हेल्प मिलेगी। और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।